ये एक वीडियो ही सजा दिलाने के लिए, उम्र कैद की सजा दिलाने के लिए काफ़ी है इन दोनों पुलिस अधिकारियों को। अमित शाह जी ने और डोभाल जी ने कराया भी होगा। अगर कोई एनकाउंटर या हाफ एनकाउंटर कराता है तो वो yogi जी कराते हैं। मुसलमानों में कम है आरएसएस के एजेंट और दलाल, लाइन लगा के उनकी भाषा एक जैसी होगी, हथियार होगा और वो इसलिए होगा कि ये हैं तो बुजदिल, कोई फूंक मारेगा तो भाग जाएँगे। पुलिस साथ चल रही होगी, हथियार लेके बराबर में चल रहे होंगे, उससे पता लगता है कि ये आरएसएस के कार्डर्स हैं, ट्रेंड आतंकवादी हैं। पूरी जो जुलूस निकल रहा होता है उसमें ये 100-200 लोग, सारी गड़बड़ यही लोग करते हैं। हर वीडियो में आप देख लोगे कि वो एक खास तरह के लोग हैं। अब जैसे शेड्यूल कास्ट और मुसलमान बटेंगे तो कटेंगे, कट ही रहे हैं, दोनों कट रहे हैं।
सर कैसे देख रहे हैं उत्तर प्रदेश में एनकाउंटर हो गया है?
देखिए, एनकाउंटर नाम की कोई चीज़ ही नहीं होती है। पहली बात, जब तक हम ये नहीं समझेंगे, जब तक हमें कानूनी पोजीशन भी समझ में नहीं आएगी और सच्चाई भी समझ में नहीं आएगी। एनकाउंटर नाम की चीज़ कभी एक लाख में से एक होती है कोई। एनकाउंटर मतलब ये होता है कि कोई सडनली पुलिस कहीं जा रही है और उनका टकराव बदमाशों से अचानक हो जाए, अचानचक। ये जो एनकाउंटर स्पेशलिस्ट है ना, वो तो सब एक तरीके से कातिल हैं, मर्डरर हैं, पुलिस ऑफिसर्स नहीं हैं वो। वो निहत्थे लोगों को सोते हुए या घरों से अरेस्ट करते हैं, फिर उन्हें जंगल में या कहीं ले जाके गोली मार देते हैं। ये लोग तो हत्यारे हैं, इनको पुलिस ऑफिसर कहना ही गलत बात है।
घरों को जलाया जा रहा है।
नहीं, वो तो सब आतंकवादी हैं ना। देखिए, हम लोगों ने, हमारे कुछ मुट्ठी भर साथियों ने सच्चाई एकदम सच्ची, साफ सुथरी, बिना लाग लपेट के सच्चाई कहनी कुछ समय पहले से या कुछ सालों से शुरू की है कि आरएसएस एक आतंकवादी संगठन है। अब हम लोगों के बोलते बोलते अब जो कांग्रेस, जो कि सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी है, उसके अध्यक्ष, क्योंकि वो शेड्यूल कास्ट समाज से आते हैं तो वो सच बोलने में सबसे आगे रहेंगे ही, चाहे कहीं भी हों, तो उन्होंने भी आतंकवादी संगठन कहा। असलियत यही है, जो सच बोलने वाले हैं ना, वो सच बोलते हुए डरते हैं, और जो झूठ बोलने वाले हैं वो झूठ को ही बड़ा चढ़ा के बोलते हैं। ये सबसे बड़ी बात है। गली का एक गुंडा आएगा, आप उनसे हाथ जोड़ के ये कहेंगे कि भैया जी हमें मत मारिए आप, तो वो एक चांटा और देता है इनके मुंह पे। ये हो रहा है। लेकिन अब खड़गे जी ने जो बोला उससे कुछ बात ठीक होगी। इन लोगों को, आतंकवादियों को आतंकवादी कहना बहुत ज़रूरी है। और कोई ये मिसाल दे के नहीं कि तालिबानी जैसे आतंकवादी हैं वैसे आरएसएस वाले भी आतंकवादी। ये आरएसएस वाले आतंकवादी हैं, आतंकवादी ही हैं। किसी से मिसाल दे के ये क्यों दिखाना कि हमें इनको आतंकवादियों को आतंकवादी कहते हुए भी डर लगता है। जब हमारे देश में ये चलन शुरू हो जाएगा, सबसे अच्छा काम हो जाएगा। देश में न्याय, इंसाफ और बराबरी का, यानी कि बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के संविधान का राज आ जाएगा। और बिल्कुल सही बात है, देखिए भारत का संविधान इजाज़त देता है सब सभी समुदायों को इकट्ठे होने का, अपने अपने जैसे लोगों को, अपने समुदाय, अपने जैसे समुदाय के लोगों को इकट्ठा करने का। इसमें कोई बुराई नहीं है। जो yogi जी ने कहा बटोगे तो कटोगे, बिल्कुल सही कहा उन्होंने, एकदम ठीक बात है। उन्होंने अपने जो जिसको वो अपने अपने मुंह से सवर्ण कहते हैं, उन लोगों के लिए कह रहे हैं वो कि मत बटो, दस परसेंट लोग एक हो जाओ, तो इसमें क्या बुराई की बात है? कोई मुझे कोई बुराई नहीं लगती। हाँ, इसमें से हमें भी सीखना चाहिए। जो हम schedule caste, schedule tribe, Muslim, Sikh, Christian, बौद्ध, ओबीसी हैं, ये भी हमें एज ए रिएक्शन हमें भी एक होना चाहिए, क्योंकि हम भी बटेंगे तो कटेंगे। जैसे जो जनरल कैटेगरी के लोग हैं अपने आप को जो सवर्ण कहना चाहते हैं अपने आप को लोग, वो 10 परसेंट होके भी इकट्ठे हो रहे हैं तो हमें 90 परसेंट होके भी इकट्ठे होना चाहिए। अच्छी बात है तो इसमें कोई बुराई मैं नहीं समझता।
लेकिन आप जिस तरह की चीज़ें उत्तर प्रदेश के अंदर हो रही हैं, मीडिया में एक तरह से नैरेटिव चलाया जा रहा है पूरी तरह से मुसलमानों के खिलाफ, कैसे देख रहे हैं?
बटोगे तो कटोगे के हिसाब से ही देखता हूँ ना मैं तो। मुसलमान कोई शेड्यूल कास्ट से अलग नहीं है, एक जैसी स्थिति है ना। बल्कि मुसलमानों के ऊपर आज भी शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब दो कम्युनिटी से कम जुल्म और ज़्यादती हो रही है। ये पूरी ज़िम्मेदारी के साथ, डेटा के साथ बता रहा हूँ। मुसलमानों के साथ तो थोड़ा हाईलाइट ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि उससे जो सवर्ण कम्युनिटी के लोग हैं ये सोचते हैं कि जो हमारे नफरती मानसिकता के लोग हैं वो उनको ज़्यादा वोट देंगे। लेकिन सच्चाई यही है, मुसलमानों से कहीं ज़्यादा शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब पे अत्याचार, जुल्म, ज़्यादती रोज़ हो रही है, रोज़। और क्योंकि वो हर रेगुलरली हो रही है तो लोग उस पर उतना ध्यान भी नहीं देते। ये तो अब आप लोग ईमानदार पत्रकार सोशल मीडिया के हो गए कुछ, तो कुछ ना कुछ खबरें उस अत्याचार की भी छन छन के आ जाती। अब जैसे शेड्यूल कास्ट और मुसलमान बटेंगे तो कटेंगे, कट ही रहे हैं, दोनों कट रहे हैं। शेड्यूल ट्राइब मुसलमान और आपस में बटेंगे तो कटेंगे। आज़ादी से पहले जब बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ये संविधान बना रहे थे तो उसमें एक माइनॉरिटी की सब कमेटी बनी थी। उस माइनॉरिटी की सब कम्युनिटी में कौन कौन कमेटी में कौन कौन माइनॉरिटीज थी, यानी कि अल्पसंख्यक किस किस को माना गया। सबसे पहले schedule caste minority, schedule tribe minority, Muslim minority, Sikh minority, Christian minority, बौद्ध minority, Anglo Indian minority, Parsi minority. तो माइनॉरिटी बटेगी तो कटेगी, सीधी सी बात है। नहीं बटेंगे तो कोई छूने वाला अपने मन में सपना भी नहीं ले सकता किसी भी माइनॉरिटी को छूने वाला।
चाहे रामनवमी हो गई, चाहे तमाम जो यात्राएँ हो गई, उन्हीं में पत्थरबाजी क्यों होती है? देश में और भी यात्राएँ निकलती हैं,
पत्थरबाजी होती नहीं, पत्थरबाजी वो स्वयं करते हैं। आप बताइए, बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की इंडिया में भी और इंडिया से बाहर भी सबसे ज़्यादा शोभा यात्राएँ निकलती हैं,
दुनिया की सबसे बड़ी वो भी मनाई जाती है।
बनाई जाती है ना, वहाँ तो कभी कोई नहीं पत्थर मैंने नहीं सुना। अब ये आरएसएस वाले आतंकवादी संगठन वाले सुन रहे होंगे तो आगे से कुछ शरारत शुरू कर दें तो अलग बात है, लेकिन आज तक कभी नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि इसका आप समझने की बात है। देखिए अब ये वहाँ क्यों होता है, हर बार क्यों होता है, वो समझने की बात है। क्योंकि उनका वो फॉर्मूला है, जो जो अपने आप को सवर्ण समझते हैं उनमें से भी जो आम नागरिक होते हैं ना, वो अपना जुलूस निकाल रहे हैं, जो भी उनकी मान्यता है उसके हिसाब से वो जुलूस निकालते हैं। आरएसएस वाले उसमें अपने जो ट्रेंड आतंकवादी हैं 100, 200, 500 उस जुलूस के हिसाब से उसमें भेजते हैं। अब ये दूर से पहचाने जाते हैं, इनके नारे का टोन टेन्योर एक जैसा होता है, एक खास तरीके के अंदाज से नारे लगाते हैं।
आप भी modi जी की भाषा बोल रहे हैं, वो भी दूर से पहचान लेते हैं।
उनको ट्रेनिंग जहाँ से हुई है ना, मेरे जासूस वहाँ से मेरे भी छोड़ रखे हैं आरएसएस के अंदर जासूस, जैसे उन लोगों ने हमारे अंदर छोड़ रखे हैं वैसे मैंने भी छोड़ रखे हैं। तो मेरे जासूस जो आरएसएस के अंदर हैं मुझे सारी इन्फॉर्मेशन देते हैं। तो modi जी ने वहीं से सीखा है कपड़ों से पहचानना।
जैसे बाबा साहब का नीला कोट पहन के कोई आता है, जैसे अभी मुझसे पहले ये बैठे थे, तो ये शरीफ आदमी है, नारे लगाने की टोन से ही पता लग जाता है। दूसरा, इनके हाथ में होंगे हथियार, ठीक है, और तीसरा, ये हथियार जो है उसका दुरुपयोग करेंगे। ऐसा नहीं है हथियार हो और हथियार को अपनी धार्मिक भावना से सिर्फ मतलब अपने भावना के प्रति इस्तेमाल करना, किसी मनुष्य के प्रति या किसी और के प्रति इस्तेमाल ना करने की इच्छा नहीं होना, वो भी चलती है। हथियार होगा और वो इसलिए होगा कि ये हैं तो बुज़दिल, कोई फूंक मारेगा तो भाग जाएंगे हथियारों से, और पुलिस के समर्थन से इनको थोड़ा सा दिल आता है कि ये इस प्रकार की गंदी घिनौनी हरकतें कर सकें। तो उससे फिर पुलिस साथ चल रही होगी, हथियार लेके बराबर में चल रहे होंगे, उससे पता लगता है कि ये आरएसएस के कार्डर्स हैं, ट्रेंड आतंकवादी हैं। और वही लोग इस पूरी जो जुलूस निकल रहा होता है उसमें ये 100-200 लोग, सारी गड़बड़ यही लोग करते हैं। हर वीडियो में आप देख लोगे कि वो एक ख़ास तरह के लोग हैं जो ये काम करते हैं। अब जैसे कोई घटना कर दी उन्होंने, ये क्या काम करेंगे, इस प्रकार की गंदी गंदी हरकतें करेंगे, क्योंकि कोई संभ्रांत व्यक्ति भले ही वो सनातन धर्म का मानने वाला ही क्यों ना हो, वो कभी नहीं करेगा। माँ बहनों के बारे में इतनी बुरी बुरी बात ये अंदर से आती है ना, आरएसएस के अंदर से निकल के आती है उनकी घृणा, महिलाओं के प्रति घृणा। आरएसएस में आज तक कोई महिला आज तक भी मेंबर नहीं हो सकती है, ये पता है आपको? आरएसएस के अंदर मेंबरशिप ही नहीं है महिलाओं की। अंदर से निकल के घृणा आती है, जो कि एक हमारे यति नरसिंहानंद त्यागी जी, वो देखो महिलाओं के बारे में और बीजेपी की महिलाओं के बारे में भी क्या क्या बोलते हैं, उनके अंदर से आती हैं बातें।
तो ये तो मुस्लिम भी बोलते हैं, तो सब जगह है ना, दोनों में भी है।
मुस्लिम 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 महिलाओं के बारे में ऐसी बात नहीं बोलेंगे जो असली मुस्लिम होंगे। अगर वो आरएसएस वाले,
तो वो भी <laughs> लोग आरोप लगाते हैं कि वो भी असली हिंदू नहीं है,
मैं भी मैं भी यही कह रहा हूँ ना, आरोप नहीं लगाते, सच्चाई है। आरएसएस द्वारा ट्रेंड मुस्लिम हो, हमारे शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी के लोग भी हों जो आरएसएस के होते हैं, वो इसी प्रकार की भाषा का प्रयोग करते हैं। मुसलमानों में कम है आरएसएस के एजेंट और दलाल, लाइन लगा के उनकी भाषा एक जैसी होगी। ये भाषा वहीं से सिखाई जाती है और वहीं पे सिखाई जाती है, ट्रेनिंग दी जाती है। लोगों की अंदर अगर आत्मा एक सेंटीमीटर भी बचे ना, उसको भी कुचल कुचल के ख़त्म किया जाता है। तो ये उस प्रकार की बातें करेंगे कि आ, आ, और उसके बाद फिर मस्जिदों की तरफ या किसी और तरफ पटाखे चलाएंगे, ये सब हरकतें करेंगे। फिर भी अगर कोई रिएक्शन ना हो तो ये अपने ही लोगों को खुद मरवाने का काम भी करते हैं। मगर झगड़ा जब तक नहीं हो जाएगा, इसके पीछे भी यही घटना है।
तो इसके पीछे यही घटना है।
आप जब देखेंगे अभी वीडियो तरह तरह की निकल के आ रही है, लेकिन अगर इस पर सीरियसली इन्वेस्टिगेशन होगी तो इनके 90 परसेंट से ज़्यादा केसेस में ये खुद अपने लोगों को भी मारते हैं, ताकि इसका दुरुपयोग कैसे करेंगे।
तो चुनाव बनाने के लिए
अब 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 चुनाव पचास तरीके है ना लूट मार करने के लिए। अब पैसा लूट के कहाँ ले गए होंगे? अभी जो ये सैकड़ों घर में से पैसे और अच्छी अच्छी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स, फ़ोन, टेलीविज़न ये लूटे हैं, तो ये सब कहाँ जाता है इकट्ठा होके? हिस्सा तो देना पड़ता है ना अपने बड़ों को भी।
ये ये सब एक चेन है जो अब ये लॉरेंस बिश्नोई है जैसे, है ना, ये क्या अकेले ये सब माल हजम कर जाता है जो ये सब कर रहा है?
वो तो जेल में है ना।
जेल और जेल के बाहर की बात नहीं है, उसके आदमी के तार कहाँ जुड़े हुए हैं? आरएसएस से जुड़े हुए हैं ना। अभी तो कैनेडियन कनाडा तक से निकल के आ रहे हैं वो तार, अमित शाह जी का और डोभाल जी का नाम आ रहा है उसमें। तो ये सब एक ऑर्गेनाइज क्राइम है। अब जो बिश्नोई है वो गुजरात में किस अपराध के लिए बंद है? ड्रग्स की, ड्रग्स के अपराध के लिए। और उसी गुजरात में अडानी जी के जो, जो उन्होंने पोर्ट अभी लिया है उसमें हजारों करोड़ रुपए की ड्रग्स पकड़ी गई हैं। कनेक्शन नजर आता है गुजरात गुजरात
तो लेकिन उत्तर प्रदेश में जो एनकाउंटर हुआ है उसे कैसे देख रहे हैं, जो जिस तरह गोली लगी है?
नहीं, ये तो ये, ये है जान से मारने की का अपराध, कोशिश खुद मारी है उन्होंने। और इतने बेवकूफ़ हैं ये पुलिस ऑफिसर्स जो लेके जा रहे हैं ना उसे, इतने बेवकूफ़ हैं कि अपना इकबाल जुर्म खुद ही कर रहे हैं। जो वो स्टेटमेंट वीडियो में दिखा रहे हैं ना, उस, उसी को दिखा के अगर कोई ईमानदार जज होगा तो इसी में उन दोनों को सजा हो जाएगी जो पुलिस ऑफिसर्स जा रहे हैं और तीसरा जो उनकी वीडियो बना रहा है।
ऐसे हो सकता है?
सजा ये अपना खुद ही इकबाल जुर्म कर रहे हैं ना, वो जो वो कह रहे हैं साफ नजर आ रहा है इसके ऊपर कितना दबाव बना के कहलवाया जा रही है इससे बात है। जो बंदा लटका हुआ है अधमरा सा,
तो अपराधी को तो ऐसी तरह से लाएँगे ना जिस तरह से सरकार कह रही है।
जैसे ले जाते हैं वैसे ही लाएंगे ना, ऐसे ही ले जाते हैं ना ये। अगर किसी से कोई रिकवरी करानी है तो ऐसे ले जाते हैं ये। मतलब मैं ये कह रहा हूँ, ये एक वीडियो ही सजा दिलाने के लिए, उम्र कैद की सजा दिलाने के लिए काफ़ी है इन दोनों पुलिस अधिकारियों को।
तो वो उनमें पुलिस वालों को क्या रोल है? वो तो सरकार जिस तरह से बोलेगी वही प्रशासन काम करता है ना।
हाँ, यही बात है ना। ये सरकार अगर ये बोलेगी, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ, ऐसा नहीं कि yogi जी यही आदेश देते होंगे। yogi जी ये आदेश दें कि भैया मुझे पार्टी के लिए कुछ पैसे चाहिए, ये स्टेट बैंक है, ज़रा जाके लूट लाना, तो लूट लाए वो। कोई भी ऐसा आदेश, ये न्यूरमबर्ग ट्रायल्स हुए थे पूरी दुनिया में, उसके बाद कानून बनाए। आपका सुपीरियर ऑफिसर भी अगर आपको कोई गैर कानूनी आदेश देता तो आप वो मानने के लिए बाध्य नहीं हो। अगर वो गैर कानूनी आदेश आप मानोगे तो अपराध होगा, तो आपको अपराध की सज़ा मिलेगी। तो ये थोड़ी फिर तो yogi जी तो अपने चारों तरफ जितने लखनऊ और इधर यूपी में बैंक ही लुटवा के पैसे ले लेंगे सारे।
लेकिन तो फिर एक पूर्व आईएएस थे, पूर्व आईएएस ने एक आरोप भी लगाया था जो एनकाउंटर कर रहे हैं इनके वो बरेली की जेलों में बंद हैं, बहुत सारी जेलों में बंद हैं, उनके परिवार बर्बाद हो रहे हैं क्योंकि वो बाद में फेक एनकाउंटर साबित हो रहे हैं।
एनकाउंटर सारे फेक होते हैं, मैं कह रहा हूँ ना, एक लाख में से कोई एक एनकाउंटर जेन्युइन होता है। एनकाउंटर सारे ही नकली होते हैं। एनकाउंटर जिसमें मृत्यु हो वो हत्या का केस होता है, और एनकाउंटर जिसमें पैरों पे गोलियां मार रहे हैं, दस हज़ार से ज़्यादा लोगों के पैर में गोली मार चुके हैं, टांग में, ये सब हत्या,
इतना निशानेबाज है पुलिस।
इरादतन हत्या की कोशिश, कुछ नहीं नहीं कोई, ये सब, ये लोग सब बुज़दिली पुलिस वाले थोड़ी हैं, ये तो अपराधी हैं। जो भी इस प्रकार की घटना करता है वो अपराधी होता है। वो देश को ये बताता है कि ये हमारे देश में कानून नहीं है, हमारे देश में संविधान नहीं है, हमारे देश में जो अदालतें नहीं हैं, इसलिए हम ये काम कर रहे हैं। जो व्यक्ति संविधान को छोटा बता रहा हो, संविधान को बेकार बताने का काम कर रहा है, वो पुलिस ऑफिसर होगा, वो सरकारी ऑफिसर होगा, वो तो एक अपराधी होगा ना। और जो उनको ये करवा रहा है वो तो है ही अपराधी, चाहे वो yogi जी हो चाहे अमित शाह जी हो। अभी वही तो पकड़ी जा रही है ना बातें, कराया अमित शाह जी ने और देश का नाम बदनाम हो रहा है। तो ये जो ये हाफ एनकाउंटर और फुल एनकाउंटर करते हैं, ये वैसा ही काम है कि अगर अमित शाह जी ने और डोभाल जी ने कराया भी होगा तो वो अमित शाह जी ने कराया है, वो होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने नहीं कराया। ये फ़र्क है। अगर कोई एनकाउंटर या हाफ एनकाउंटर कराता है तो वो yogi जी कराते हैं, वो chief minister of Uttar Pradesh नहीं कराता है। इस, इस दरार को, इस डिफरेंस को समझना बहुत ज़रूरी है। पूरे देश का नाम बदनाम हो रहा है दो व्यक्तियों की वजह से। इनको अरेस्ट करके दे देना चाहिए ट्रायल फेस करने के लिए। देश का कोई लेना देना नहीं है। भारत देश ने ना पहले कोई अपराध किया है ना अब करेगा। भारत देश नरेंद्र modi जी से बहुत बड़ा है, डोभाल जी से बहुत बड़ा है और अमित शाह से बहुत बड़ा है। ऐसे बहुत लोग आए और बहुत लोग जाएंगे।
हम्म, कानूनी प्रक्रिया कहाँ सोई हुई है अभी इस सभी चीज़ों के ऊपर?
सोई भी कहाँ है, है ही नहीं अभी तो। सोई भी तो वो होती है जो हो। ये तो जो अभी हमारे चीफ जस्टिस साहब ने, मैं उनका धन्यवाद करना चाहता हूँ और मैं बहुत ज़्यादा प्रसन्न हूँ उनके कारनामों से। उन्होंने एक खो जो नकाब है ना एकदम हटा दी। जो भी कुछ एक कपड़े पहन रखे थे, एक, एक, एक ढकोसला हो रहा था कि हाँ हम जज हैं, उन्होंने कम से कम ये एकदम क्लियर कर दिया कि कुछ नहीं है, modi जी मेरे परिवार के बड़े सदस्य हैं और मैं उनका एक शिष्य के तौर पे उनके पीछे खड़े होके, अगर वो आरती करते हैं तो मैं पीछे खड़े होके ताली बजाता हूँ। ये उन्होंने एकदम क्लियर कर दिया। और मैं इंसिडेंटली चीफ जस्टिस भी हूँ। तो चंद्रचूड़ साहब ने भारत की जुडिशरी को सबसे लोएस्ट स्तर पे ला दिया, लेकिन कम से कम इतना मैं उनका धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने एक सच्ची बात जो है दुनिया के सामने उजागर कर दी। और उसके बाद अब इन्होंने ये भी दिखा दिया कि इंसाफ जो है, अब हम लोग ये बता रहे हैं कि हम देख के न्याय करेंगे। ये आरएसएस का आदमी है, ये जीतेगा। ये modi जी का आदमी है, ये जीतेगा। ये नहीं है modi जी का आदमी, ये हारेगा। पट्टी हट गई इनके ऊपर से। ये मनुवादी मानसिकता का व्यक्ति है, मैं भी मनुवादी मानसिकता का व्यक्ति हूँ, ये जीतेगा। ये मनुवादी मानसिकता का नहीं है और चूंकि मैं मनुवादी मानसिकता का हूँ, ये हारेगा। ये उन्होंने बिल्कुल साफ कर दिया। मतलब ये उनका धन्यवाद करना चाहिए। जो काम छुप छुप के हो रहा था उन्होंने एकदम बिल्कुल साफ सच्चाई से पूरी दुनिया को बता दिया।
मैसेज क्या देना चाहेंगे Bahraich हिंसा पे जिस तरह का जो माहौल बना हुआ है?
कुछ नहीं, बटोगे तो कटोगे। S C, S T, OBC, Muslim, Sikh, Christian, बौद्ध, ये सब हम आपस में भाई भाई बहन बहन हैं। बटोगे तो कटोगे, सीधा है। मैं तो कोई काम कोई अच्छा करे तो उसकी, उसको अडॉप्ट करना चाहिए। बिल्कुल बटोगे तो कटोगे, बिल्कुल नहीं बटना है। हम नब्बे परसेंट हैं, बिल्कुल नहीं कटना है और बिल्कुल दस परसेंट वालों से दबना नहीं है। अपने हम जब जिस दिन इकट्ठे हो गए, नहीं बटे, हम राज करेंगे और ये सब लोग आरएसएस वाले जेल में होंगे। और इतना पैसा इन्होंने देश का चुराया है ना, ये तो कह रहे हैं पंद्रह पंद्रह लाख, हम एक एक करोड़ रुपए हर परिवार को दिलवाएंगे जिस दिन एक करोड़।
एक करोड़।
एक्चुअली मतलब ये, ये झूठी बात नहीं है।
कम से कम शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और मुसलमानों को तो मिल ही सकता है, ये तो तय है। क्यों? S C S T सब प्लान की वजह से। मैं कोई हवा में बात नहीं करता हूँ।
modi जी की भाषा बोल रहे हैं आप तो।
नहीं, modi जी तो झूठ बोलते हैं।
हम्म।
modi जी ने तो कहा मैं बाहर से लाऊंगा ना, वही है ना, लाऊंगा। मैं तो लाने के लिए कह नहीं रहा, मैं तो वो बता रहा हूँ जो है, जो रखा हुआ है। S C S T sub plan का पैसा शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए बचा हुआ है। 1980 के दशक से हर बजट में, जो हर साल बजट पास होता है, उसमें संख्या के हिसाब से बजट का पैसा रिजर्व होता है शेड्यूल कास्ट के लिए, संख्या के हिसाब से शेड्यूल ट्राइब के लिए, ठीक। और वो अगर एक साल खर्च नहीं होता तो वो अगले साल कैरी फॉरवर्ड होता है बचा हुआ पैसा। 1980 के दशक से किसी भी प्रदेश ने देश में ये जो कानून है, ये जो स्कीम है, इस पर अमल नहीं किया, तो वो पैसा बचा हुआ है। अब बचा हुआ है तो उसको आप जो उसका हिसाब लगा के देख लो, हर शेड्यूल कास्ट परिवार के पास एक करोड़ रुपए आएगा कम से कम, और हर शेड्यूल ट्राइब परिवार के पास वो एक करोड़ रुपए आएगा। उसी प्रकार से मुस्लिम कम्युनिटी के लिए जो वक्फ की ज़मीनें हैं ना, नौ लाख एकड़ नहीं है, उससे कहीं ज़्यादा है। मैं बता रहा हूँ ना, ये तो सब झूठ है, नौ लाख एकड़ से भी कहीं ज़्यादा है, लेकिन वो दी हुई मुसलमानों की हैं, किसी सरकार ने गिफ्ट या ग्रांट नहीं की है। मतलब ये जो दो सौ साल, पाँच सौ साल, आठ सौ साल पहले भी नहीं दिया किसी ने गिफ्ट, हर एक व्यक्ति ने अपनी ज़ाती ज़मीन दी है वक्फ में, वो वक्फ है, और उसका अगर सही प्रयोग होगा तो हर एक मुस्लिम परिवार करोड़पति हो।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। जिस तरह से जो Bahraich हिंसा में हुआ है सब कुछ, उसके बाद इनकाउंटर हुआ, गोली लगी, उसके बाद जिस तरह से माहौल बना हुआ है, पूरी तरह से अभी बहराइच और उत्तर प्रदेश में कई जिलों में छावनी से तब्दील कर दिया गया है, छावनी के रूप में, और तमाम वो चीज़ जगह अभी नाकाबंदी कर दी गई है, तमाम प्रशासन व्यवस्था को बनाने के लिए yogi आदित्यनाथ कह रहे हैं, लेकिन इनकाउंटर के आधार पर प्रशासन में उत्तर प्रदेश का जो लॉ एंड ऑर्डर है वो चलेगा, ये बस सवाल खड़े कर रहा है। आप इस पूरे मसले पर कैसे देखते हैं, Bahraich हिंसा को कैसे देखते हैं, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर रखें।